चलिए आइए। सो, अब हम लोग चालू करें। सबको मेरा वॉइस आ रहा है क्लियरली एकदम? वॉइस एकदम क्लियर आ रहा है? ये माइक महँगा माइक लगाया मैंने, ठीक है। चलो आओ, पहला क्वेश्चन हम लोग रीड करेंगे। सॉरी मतलब सितंबर 19 का पेपर आज हम लोग करेंगे। सितंबर 2019 का पेपर सब लोग निकाल लो, फटाफट से निकाल लो। सितंबर 2019 में टोटल में 9 क्वेश्चन था, तो हम लोग चालू करेंगे क्वेश्चन नंबर 9 से। क्वेश्चन नंबर 9 से हम लोग चालू करेंगे। And actuary wants to model a particular type of RAR download करना पड़ता है जिप के लिए। एग्जाम में भी यही सब गलती करोगे, हमको पता है। फोन पे भी होना चाहिए। इतने देर से तुम डाउनलोड की क्यों नहीं, हमको ये नहीं समझ आके बस के लिए बैठ गई, माथा एकदम सुन। चलो आओ। An actuary wants to model a particular type of claim size and has been advised to use a gamma distribution with probability distribution function. So हम लोग को f x alpha theta हम लोग को दे दिया है। So x to the power alpha minus 1 gamma alpha theta to the power alpha e to the power minus x by theta. X lie कर रहा है तुम्हारा 0 से infinity and alpha is greater than 0 and theta is greater than 0. Show using moment generating function that expectation of x, expectation of x, x square and expectation of x cube. ठीक है, दहिना आंख फड़कने से क्या होता है तुम लोग को पता है क्या? मेरा एक हफ्ता से दहिना आंख फड़क रहा है। लड़का लोग के लिए कौन सा बढ़िया होता है चैट बॉक्स पे थोड़ा बताना तो। मेरा राइट I blink कर रहा है, मतलब बहुत दिन हो गया। मेरा आंख में प्रॉब्लम है कि कुछ अच्छा कुछ बुरा होने वाला है, वो नहीं समझ में आ रहा है। मतलब इसको पता है तो बताना तो। चलो ठीक है, तुम लोग बोल रहे हो तो मान लेते हैं। ठीक है, अब बताओ कैसे करेंगे इसको सॉल्व, कैसे करेंगे बताओ। वो तो ठीक है, बेसिकली एमएक्सटी क्या आएगा ये बताओ। गामा डिस्ट्रीब्यूशन है ना, तो एमएक्सटी क्या आएगा? स्टैंडर्ड फॉर्मूला लगाओ तो क्या आएगा? 1 minus theta t to the power minus alpha. ठीक है, फिर हम लोग को क्या क्या निकालने बोला है? समर्थ राठे नालायक, तो एम डैश एक्स टी निकालने बोल रहे हैं हम लोग को, वो क्या आएगा बताइए? एम डैश एक्स टी क्या आएगा बताइए?
Alpha theta one minus theta t to the power minus alpha minus one. So हम लोग का यहाँ से एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स क्या आएगा बताइए? टी की जगह में क्या डालेंगे? एम डैश एक्स जीरो होगा ना, तो एम डैश एक्स जीरो क्या हो जाएगा बताइए फटाफट से। ऐ बोलो, नहीं तो पकड़ेंगे भी सबको। आगे का बताइए, नहीं तो सॉल्व नहीं करूंगा मैं आज। गामा डिस्ट्रीब्यूशन का एमजीएफ क्या होता है? One minus T by lambda, हाँ, to the power minus alpha.
One.
Actually mic थोड़ा तेज है, मैं डर गया एक बार, सॉरी। हाँ तुम लोग चैट बॉक्स में बोल दिया करो, मैं एक बार डर गया। अरे नहीं, दो दिन पहले शैतान देखे थे ना, इसीलिए। अच्छा पिक्चर है। Ajay Devgan is one of the favourite actors मेरा, मतलब I like his style, मतलब वो जिस तरीके से एक पे एक सीरीज बनाते जा रहा है, लोगों को एक मूवी नहीं मिलता but is making series. There is a difference between other actors and Ajay Devgan. जैसे एक गोलमाल बनाया, फिर दृश्यम बनाया अभी रिसेंट में, फिर वो बनाया सिंघम, मतलब बता रहे सब सीरीज लॉन्च कर रहा है वो। एक और है मेरे को याद नहीं आ रहा है, तो ऐसे करके मतलब बना रहा है वो। और रोहित शेट्टी बहुत पैसा कमाया है। मेरा थोड़ा चेहरा वेहरा ठीक होता ना, सोच रहे थे Modelling कर लेते थोड़ा। बताओ एम डबल डैश एक्स क्या होगा? अब अल्फा के संग में आएगा alpha plus one theta square one minus theta t, मैंने टी के रेस्पेक्ट में करना है, to the power minus alpha minus two. So expectation of x square क्या आ जाएगा बताइए? M double dash x zero, तो this is alpha alpha plus one theta square. So M triple dash x t, तो ये क्या आएगा? Alpha alpha plus one alpha plus two theta cube. नहीं मैं हंस इसलिए रहा हूं कि मैं लाखों रुपए किस लिए देता हूं, मेरे को अच्छा समझ में आया। Just offline jokes, okay sorry.
Expectation of x cube which is m triple dash x zero. बहुत छोटा छोटा लग रहा है मेरे को इसमें पढ़ा के, मतलब ऐसे वो बोर्ड पे पढ़ाते पढ़ाते आदत सा हो गया था, महीना भर से ऊपर हो गया। हाँ अभी नहीं, बजट कंस्ट्रेंट नहीं है, लेकिन कभी कभी बैठ के भी पढ़ाने में आराम लगता है, और क्या, ऐसा प्रॉब्लम नहीं कोई। मैम <laughs> एक क्लास ली थी सी एस टू का एक घंटे का, उसके बाद मैम रूम में घुसी नहीं। हाँ उसके बाद मैम रूम में घुसी नहीं, चार दिन छुट्टी और ले ली थी। M triple dash X zero क्या होगा बताइए? Alpha, alpha plus one, alpha plus two, theta cube. Is it clear? ठीक है ना? फिर बोलता है the shape parameter alpha is assumed to be four, determine the variance of the claim size distribution in terms of theta. So आप डाल दो अल्फा के जगह में फोर डाल दो। So expectation of x will be four theta, expectation of x square will be twenty theta square and expectation of x cube will be one twenty theta cube. And sigma square तो अपने सबको पता ही है, तो sigma square will be expectation of x square minus expectation of x का whole square. So this is four theta square. फिर बोलता है कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस, और हम लोग को डिफाइन भी कर दिया है कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस। सो उसके लिए ध्यान देना, सबसे पहले कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस के लिए ध्यान दीजिएगा। सो म्यू क्यूब, जो ऊपर वाला जो न्यूमरेटर है, जो न्यूमरेटर है, now this is expectation of x cube minus three mu expectation of x square plus two mu cube. So this is 120 theta cube minus 3 into 4 theta 20 theta square plus 2 into 4 theta cube. So this is 8 theta cube.
ठीक है। So basically coefficient of skewness जो आएगा that is mu three by sigma का cube which is eight theta cube by two theta का क्यूब। सो दिस इज वन। फिर हम लोग को बोलता है x one x two dot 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 x n be a random sample of n claims. हम लोग को एमएलई निकालने बोल रहे हैं। एंड फिर बोलता है theta hat is an unbiased estimator of theta. बहुत ही इजी क्वेश्चन था ये, बट ठीक है, चालू करते हैं इसको आगे। So basically L theta will be what? Product I runs from 1 to n xi cube by 6 theta to the power 4 e to the power minus xi by theta. ठीक है, समझ गया ना? गामा अल्फा, अल्फा का वैल्यू डाल दिए। ठीक है, तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा बताइए? प्रोडक्ट xi का cube whole divide by 6 to the power n theta to the power 4 into n e to the power minus 1 by theta summation of xi. अब लॉग ले लेंगे, सो लॉग लेने से क्या आ जाएगा? Small l is equal to log of, अपने को तो थीटा से मतलब है ना, तो ये वाला कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है ना, तो मैं इसमें दिमाग नहीं लगा रहा हूं एक बार। तो माइनस एन, जैसे ऐसे लिख लो, log of a constant minus n ln 6 minus 4n ln theta minus 1 by theta ln summation xi होगा बेटा। हम्म, सही बोल रहे तुम, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, dl d theta, तो dl d theta करने से 0 minus 0 minus 4n by theta minus ना summation xi by theta square ही होगा, प्लस होगा, हाँ। तो this will be equal to 0। तो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे बताइए?
सो थीटा हैट अपना क्या आ जाएगा फाइनल बताओ। Summation x i by four which is by four n आएगा, which is x bar by four, which is x bar by four आएगा। फिर हम लोग को क्या प्रूफ करना पड़ेगा, d two L d theta square less than zero, तभी तो मैक्सिमम आएगा ना, ठीक है। बट करना तो पड़ेगा ही, सेकेंड ऑर्डर तो हर क्वेश्चन में करना है, सेकेंड ऑर्डर हर क्वेश्चन में करना है, खाली जब पार्शियल डेरिवेटिव, आ, का बात आएगा तब नहीं करना है, बाकी तो हर क्वेश्चन में करना है, ठीक है। सो that, हाँ हाँ देख लो यहां तक, ठीक है। So expectation of theta hat निकालना है फिर हम लोग को। So expectation of theta hat will be equal to expectation of x bar by 4. So this is equal to 1 by 4 x bar है ना। So expectation of summation of xi by n कितना है? हम्म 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 हम्म। So 1 by 4n into n into expectation of x was what? 4 theta. तो ये मेरा कितना आएगा? Theta. Hence theta is unbiased. फिर हम लोग को निकालने बोल रहा है, सो x बार मेरा कितना आ जाएगा?
seven ninety six point point two by hundred. तो थीटा हैट निकालो। Theta hat is x bar seven point nine six two by four, one point nine nine zero five, ठीक है। फिर उसके बाद में हम लोग को एमएलई निकालने बोल रहा है, तो वो तो थीटा हैट निकाल लिए। फिर sample variance is what? Sample variance is S square, one by ninety nine हो जाएगा because N अपने को हंड्रेड दिया हुआ है। So one by ninety nine into summation of X I square which is eight one eight nine point four minus N X bar का स्क्वायर, this into seven point nine six two का square. Compare the result in part five, part 6A with the variance of the distribution. हम्म, तो क्या होगा? तो सिग्मा स्क्वायर अपने निकाले थे four theta square which is four into theta hat का स्क्वायर, तो ये आएगा फिफ्टीन पॉइंट एट फोर एट और एस स्क्वायर मेरा आएगा एटीन पॉइंट सिक्स नाइन। सो हम लोग क्या बोलते हैं, S square is a bit larger than the variance at theta hat. फिर अपने को निकालने बोल रहा है sample coefficient of skewness is one point one two. Comment on its comparison with the coefficient of skewness distribution calculated in part 2B. तो अपने पार्ट टू का बी में जो निकाले थे वहां से अपना वन आ रहा था, राइट? और यहाँ पर कितना दिया हुआ है, वन पॉइंट, ठीक है। फिर हाँ नहीं क्लोज हुआ ना, बहुत एकदम क्लोज हुआ, एक का वन पॉइंट वन टू है और एक का वन है, तो अप्रोक्सीमेटली वन ही हुआ। और क्या, sample coefficient one point one two is close to the distribution value of one. फिर हम लोग को बोलता है calculate approximate ninety five percent confidence interval for theta by using an approximate ninety five percent confidence interval for the mean of the distribution. So कैसे करेंगे बताइए? ninety five percent confidence interval is what? X bar plus minus one point nine six root under S square by N, क्योंकि एस बाई रूट एन होता है ना। किसके लिए निकालने बोल रहा है? थीटा के लिए निकालने बोल रहा है। For the mean of the distribution of the claim size, ठीक है ना। और हम लोग को क्या पता है म्यू मेरा कितना है, फोर थीटा, ठीक है। सो फोर थीटा है ना, तो फिर अपने क्या करेंगे, थीटा के लिए अगर अपने को निकालना है तो अपने करेंगे one by four x bar plus minus one point nine six S by root N. माने ये तो, ये तो म्यू के लिए हुआ ना, तो अगर थीटा के लिए निकालना है, theta is what, mu by four. हम लोगों को क्या बोला है, बोलता है अप्रोक्सीमेट 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल थीटा के लिए निकालो by using an approximate 95% confidence interval for the mean of the distribution of the claim size. ठीक है, तो ये हम लोग सॉल्व कर लेंगे। फिर हम लोग को बोलते हैं determine the variance of the distribution of theta at both lower and upper limits of the confidence interval. ठीक है, तो बेसिकली थीटा का मेरा जो ऊपर से आएगा ना वो आएगा 1.779 और आएगा 2.202, ये मेरा थीटा का आएगा। तो अपने को क्या बोल रहा है, वेरिएंस निकालो। तो वेरिएंस अपना क्या आया था बताइए, फोर इंटू थीटा स्क्वायर आया था ना। तो एक बार ये वाला डालेंगे और फिर एक बार ये वाला डालेंगे। Comment on the result in part nine A with reference to your answer in part six A above. तो अपना लोअर लिमिट आएगा 12.66 और अपना अपर लिमिट आएगा 19.40। ठीक है, तो एस स्क्वायर का जो वैल्यू है वो इन दोनों के बीच में ही लाई करता है। तो इसका मतलब क्या है, S square is close to four theta hat square. अपने क्या किए, थीटा का वैल्यू निकाले और फिर वेरिएंस का भी अपर और लोअर लिमिट निकाल लिए थीटा से, क्योंकि फोर थीटा स्क्वायर है ना, तो वही बोलना है कि एस स्क्वायर का वैल्यू इसके और इसके बीच में लाई करता है, तो इसका मतलब क्या है, S square is close to four theta hat square. ठीक है, ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत अच्छा इसमें मिक्स भी है, सारा टाइप का क्वेश्चन इसमें मिलाया हुआ भी है, ये सबसे बड़ा चीज है इस क्वेश्चन का। ठीक है, एक बार ऑफिस में बोलो, लोग देंगे शायद, लोग ऐसा होगा। हाँ बोलो जतीश,
सर पार्ट एट समझाना दोबारा।
कौन सा वाला पार्ट है बेटा?
Sir eighth part.
एट पार्ट ना, एक मिनट, पार्ट एट देख। सबसे पहले अपने क्या किए, आ, हम लोग निकाले म्यू के लिए। म्यू के लिए confidence interval is what, x bar plus minus one point nine six S by root N, और म्यू अपने को दे दिया फोर थीटा, तो जो म्यू के लिए आएगा दैट इज फोर थीटा के लिए आया है, उसको डिवाइड बाय फोर करेंगे तो थीटा के लिए आ जाएगा। चेक करो, चलो क्वेश्चन नंबर एट में आइए, ठीक है। A city is experiencing a high crime rate, particularly burglaries. A sample of 100 streets is taken and in each of the sample streets, a sample of six similar houses taken. Same नहीं बोला, similar बोला है, मतलब टू सैंपल बनेगा। The table below shows the number of sampled houses which have had burglaries during the last six months. The number of houses burgled zero ऐसे करके आ रहा है। Number of streets, so basically 39 streets ऐसे हैं जहाँ पर जीरो बर्गलरीज है, 36 स्ट्रीट्स ऐसे हैं जहाँ पर एक बर्गलरी है, मैक्सिमम ये लोग बोला है सिक्स बर्गलरीज है, और उसी के हिसाब से फिर ये लोग डिस्ट्रीब्यूशन बनाया है। It is assumed that the number of sampled houses per street that have been burgled during the last six months follows a binomial distribution. Number of sampled houses, uh, per street, so x follows binomial, x follows binomial 6 comma p. ठीक है, number of sampled houses per street that have been burgled during the last six months follows a binomial distribution. State any assumptions needed to justify the use of a binomial distribution for x. ठीक है, हाँ बोलो।
प्रोबेबिलिटी सेम है एंड
हाँ, बाइनोमियल के लिए जो होता है कि सारे के सारे इंडिपेंडेंट है। Each house must have the same probability of being burgled. Whether a house is burgled or not is independent of other houses being burgled. उसके बाद में बोलता है show that the maximum likelihood estimate of P, the probability that a sample house has been burgled during the last six months, P के लिए निकालना है। तो अपने बनाएँगे likelihood for P. So probability x is equal to zero ऐसा कितना स्ट्रीट्स में हो रहा है? 39। So probability x is equal to 1 ऐसा कितना स्ट्रीट्स में हो रहा है? 36। So probability x is equal to 2 ऐसा कितना स्ट्रीट्स पे हो रहा है? 19 में हो रहा है, है ना। फिर dot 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 probability x is equal to 5 last आएगा, है ना, क्योंकि 4 और 5 पे 1 है। अब बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन को अगर हम लोग करवाएँगे तो x is equal to 0 मतलब क्या, 1 minus p to the power 39, फिर यहाँ पर आएगा p 1 minus p to the power 5 to the power 36, p square 1 minus p to the power 4 whole to the power 19 and so on. Last में क्या आ जाएगा, p to the power 5 1 minus p, ठीक है ना। 6 के लिए क्या लिखेंगे, है ही नहीं ना, वो तो है ही नहीं, तो नंबर ही नहीं है, ठीक है तो है, एक्स 5 है, X is 5. ठीक है, बोलो। हाँ हाँ, टू the power 6, हाँ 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 हाँ, गुड गुड। हम्म, ठीक है। फिर इनटू सब में आ जाएगा एक कांस्टेंट, फिर आ जाएगा this is constant into p to the power 95 1 minus p to the power 505. So ln LP, so this is ln C plus 95 ln P plus 505 ln 1 minus P. So del del P of ln LP. So this is 95 by P minus 505 by 1 minus P. Minus होगा। अब इसको जीरो पुट करके यहाँ से P hat निकालेंगे। सो P hat मेरा कितना आ जाएगा, 95 by 95 plus 505. So this is 0.15833. फिर इसका सेकेंड ऑर्डर चेक करेंगे। Second order should be less than 0. Second order जो अपना आएगा which will be minus 95 by p square minus 505 by 1 minus p का square. And this should be less than 0. Less than 0 ही है इनफैक्ट. ठीक है। फिर बोलता है determine the fitted values of the binomial model using the estimate of P from part 2. ठीक है। सो एस्टिमेट ऑफ P के हिसाब से कैसे करेंगे, अपने को करना है So uh, probability capital X is equal to small x. So this is 6cx p to the power x 1 minus p to the power 6 minus x. ठीक है। सो बेसिकली यहां पर आपको क्या करना है, आप पहले x के जगह में जीरो डालो, ठीक है। तो क्या आएगा, six C zero p to the power zero one minus p, ठीक है, और p का वैल्यू मेरे को पता है, तो बेसिकली सब डाल देंगे तो यहां पर कुछ आएगा ना मेरा, क्या आ रहा है बताओ। हाँ, सो अल्टीमेटली क्या आएगा, one minus p to the power six, and total अपने को कितना दे दिया है, हंड्रेड। सो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है पहले वाले को जो भी आ रहा है, हाँ zero point three triple five, तो कितना आएगा thirty five point five five. इस तरीके से बाकी सारा करके देखो, ठीक है।
सो अपना जो आ रहा है वो कितना कितना आ रहा है, ठीक है। फिर बोलता है comment on the fit of the model in part 3 without doing any formal test. तो जैसे अब जैसे अपना पहला वाला आया 35.5 है, बट एक्चुअल में 39, तो पास पास ही लग रहा है देख देख के, वैसे ही बाकी सारा भी है, ठीक है। So implying, implying it's a good fit, implying it's a good fit. फिर उसके बाद में बोलता है an insurance company works on the basis that the probability of a house being burgled over a 6 month period is itna. Perform a test to investigate whether the binomial model with this value of P provides a good fit for the data. So basically अपने को क्या करना है, P is equal to 0.13 के हिसाब से अब दोबारा से सब निकालेंगे। दोबारा से क्या निकालेंगे, six C zero P to the power 0 1 minus P to the power 6, six C one P to the power 1 1 minus P to the power 5। इस तरीके से, इस तरीके से बाकी सारा निकालेंगे। Six C six P to the power 6 1 minus P to the power 0, और फिर इन सबको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो जाके मेरा क्या आ जाएगा, एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी आ जाएगा। एक्चुअल अपने को दिया हुआ है, फिर अपने क्या लगाएँगे, गुडनेस ऑफ फिट टेस्ट लगाएँगे। तो गुडनेस ऑफ फिट टेस्ट जब अपने लगाएँगे तो अपने को कंबाइन करना पड़ेगा। तो कंबाइन जो अपने करेंगे, 6 पे तो 0 है और तुम्हारा 5 और 4 पे बहुत कम है, एंड 3 भी क्या है, 5 से कम है, तो अपने सबको क्लब कर लेंगे। हाँ हाँ, अपने सबको क्लब कर लेंगे। एक्सपेक्टेड शुड बी व्हाट, बोलो, एक्सपेक्टेड शुड बी कब तक क्लब करेंगे, जब तक EI should be greater than 5। तो क्लब करो और क्लब करके क्या आ जाएगा, 0 1 और 2 है ना, 0 1 और 2 प्लस। अब ये लोग यहाँ पर जो किया है, ये लोग यहाँ पर 3 प्लस किया, बट ये लोग गलत किया है क्योंकि 3.23 आ रहा है ना, तो 3.23 अपने नहीं ले सकते। अपने को क्या करना पड़ेगा, उसको भी ऐड करना पड़ेगा। जब तक EI, क्या था रूल बताओ, अरे अपने क्लब करते हैं ना, जब तक, जैसे देखो अपना जो फ्रीक्वेंसी आएगा इससे वो क्या आएगा, 43.36, फिर आएगा 38.88, फिर आएगा 14.52, फिर आएगा 2.89, 0 पॉइंट, ये देखो कम होते जा रहा है ना, तो तब तक क्लब करते रहेंगे जब तक तुम्हारा 5 या फिर उससे बड़ा नहीं आ जाता है। तो ये 0, 1 और 2, फिर आगे का सब इसमें क्लब हो जाएगा। तो इसलिए अपने बनाएंगे 0, 1 और 2 प्लस, तो 3 है, तो एक डिग्रीज ऑफ फ्रीडम लूज करेंगे तो क्या फॉलो करेगा, chi square 2 at the rate 5% निकालेंगे और अपने निकालेंगे टेस्ट स्टैटिस्टिक। तो टेस्ट स्टैटिस्टिक क्या हो जाएगा, टेस्ट स्टैटिस्टिक क्या आएगा पहले ये बताओ।
3.611.
ओ आई माइनस ई आई का square by E I, clear है? तो इससे अपना जो आएगा वो आएगा, कितना आ रहा है, 3.6 समथिंग आ रहा है, और अपना वो कितना आ रहा है, 7.8 समथिंग आ रहा है। We have insufficient evidence to reject H naught, ठीक है।
Sir
हाँ,
सर काई स्क्वायर वन नहीं होगा? Three minus one minus one.
क्यों अपने तो एस्टिमेट नहीं किया, वो लोग तो दे दिया है। तो अगर अपने एस्टिमेट करेंगे तो उसका डिग्रीज ऑफ फ्रीडम लूज करेंगे, बट अपने तो एस्टिमेट नहीं किए, क्वेश्चन घुमा दिया ना।
अच्छा हाँ ये।
अगर अपने जो शुरू से एस्टिमेट करते हुए आते, अगर उसको यूज करते तो तुम माइनस करता, बट जो अपने शुरू से करते हुए आ रहे हैं वो तो अपने यूज नहीं किए यहाँ पर। Is it okay?
Yes sir, yes sir.
हाँ, अब यहाँ पर टेस्टिंग करना है, इसमें मेन यही था कि क्लब करते रहना है, ओआई को नहीं देखेंगे जब तक मेरा EI should be greater than equal to 5। जब तक ये नहीं होगा तब तक क्या करेंगे, क्लब अक क्लब करते रहेंगे, ठीक है। No further reduction is made for P in degrees of freedom as this was given rather than estimated, ठीक है। Therefore it is reasonable to conclude that the model is a good fit. तो इसमें H naught क्या बनता है, H naught क्या बनता है, गुड फिट, और अल्टरनेट क्या बनता है, नो गुड फिट, ठीक है। देख लो इसको। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, क्वेश्चन नंबर 7 देखिए। An actuary has designed a new product to insure luxury apartments. If there is a claim, her insurance company pays a fixed sum of pound 1 million per claim. The probability of a claim on a policy in a given year is theta, and the probability of more than one claim on a policy in any given year is 0. ठीक है, The actuary's prior beliefs about theta. So basically theta follows what? Beta distribution 3 comma 5. In the first year, the company insured 300 apartments, and in the second year, it insured 300 plus X apartments, where X is integer. In year one, the total amount of claims was itna, while in year two, it was itna. Show that the posterior distribution of theta is beta with parameters 102 and 506 plus X. ठीक है? सो बेसिकली अपने को पोस्टीरियर निकालना है, quadratic loss, all or nothing loss, ठीक है, ये सब अपने को करना है। तो चलो चालू करो। तो पहला पार्ट कैसे करेंगे, पोस्टीरियर कैसे निकालेंगे बताओ? प्रायर दिया हुआ है तो अपने क्या करेंगे, और डेटा कितने साल का अपने को दिया हुआ है, दो साल का। तो F Y given theta, F Y given theta, just hold on for a second.
चलो आओ। F Y given theta, theta to the power 39, 1 minus theta to the power 261, theta to the power 60, 1 minus theta to the power 240 plus x. समझा? बोल दिया है ना कि पहला साल 300 था, सो 300 में तुम्हारा 39 मिलियन हुआ ना। हाँ, तो इसलिए उस हिसाब से ये कैलकुलेट हुआ है, ठीक है ना। हम्म, तो ये आ गया। So this is what theta to the power 99, theta to the power 99, 1 minus theta 501 plus x. Prior for theta is what? So f theta is proportional to theta square 1 minus theta to the power 4. So the posterior density will be what? F theta given y, F y given theta into f theta, theta to the power 101, 1 minus theta 505 plus x. ठीक है, सो ये क्या फॉलो करेगा? बीटा 102 कॉमा 506 प्लस एक्स, वही अपने को प्रूफ करने बोला था। फिर क्वाड्रेटिक लॉस के अंदर में क्या होता है? हाँ, so theta hat will be what? Expectation of theta given क्या होगा बोलो? Y. So this is 102 whole divided by 102 plus 506 plus x. So this is 102 by 608 plus x. All or nothing loss. क्या निकालना है? Mode. Mode is the value with the highest frequency. तो मोड निकालने के लिए मेरे को डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। So I need to calculate d d theta of f theta given y. So 101 theta to the power 100 1 minus theta 505 plus x minus theta to the power 101 505 plus x 1 minus theta 504 plus x. So this is what? Theta to the power 100 1 minus theta 504 plus x, है ना? हाँ, 101 1 minus theta minus 505 plus x whole into theta. ठीक है, तो ए बाय को देख लो, ए बाय को देख लो। ठीक है, मैंने क्या किए हैं, थीटा था और वन माइनस थीटा था ना, तो प्रोडक्ट रूल लगाए हैं, एक को रख के दूसरा को, फिर दूसरे को रख के पहले वाले को। सबको क्लियर है ये वाला? इसको सॉल्व करके जीरो पुट करो तो मेरा पीडीएफ मैक्सिमाइज हो जाएगा। So basically d d theta f of this is equal to zero. तो यहाँ से थीटा स्विगल क्या निकल रहा है, 101 बाय 606 प्लस एक्स। ठीक है, लॉग लेके मैक्सिमाइज, हाँ एक ही बात है। ठीक है, just that justify that in this case the Bayesian estimate of theta can not be the same under, दोनों को इक्वल करने बोल रहा है। सो, हाँ वही तो बोला है कि दोनों इक्वल करके देखो कि सेम है कि नहीं है, मतलब तो जब दोनों को इक्वल करेंगे 102 by 608 plus x is equal to 101 by 606 plus x, जब इन दोनों को मैं इक्वल करूँगा तो यहाँ से एक्स का वैल्यू नेगेटिव आ जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। ठीक है ना?
Number of apartments in year two would be, नहीं एक्चुअली नेगेटिव नहीं, जैसे ये नेगेटिव ही मतलब कितना आ रहा है, माइनस फोर जीरो फोर आ रहा है, so three hundred minus four zero four, तो ये वाला तुम्हारा आएगा माइनस वन जीरो फोर। तो basically minus one zero four apartments थोड़ी इंश्योर कर सकता है। This means that the number of apartments in year two would be minus one zero four, which is not possible. ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, छह नंबर, कौन सा?
सिक्स का वन का आंसर बोल रही हो।
अच्छा सिक्स, रुको। An actuary is asked to check a linear regression calculation performed by a trainee. The trainee reports a least square slope parameter and a sample इतना नहीं हो पाएगा, तो बीटा पॉजिटिव है और वो नेगेटिव है तो नहीं पॉसिबल है। In a different simple linear regression model, a histogram of the residuals is shown below. Comment on the validity of the assumption of the linear model. क्या होगा बताओ इसका? ऐसा ही एकदम एनालिटिकल क्वेश्चन आएगा, कमेंट कमेंट टाइप का ही आएगा पूरा। The histogram suggests a non-symmetric distribution for the residuals, non-symmetric about zero, क्योंकि ऐसा बन रहा है ना, तो इसीलिए। फिर बोलता है पेयर्स दे दिया है, सारा डेटा दे दिया है, to determine the fitted line of the regression model. So fitted line के लिए अपने क्या क्या निकालेंगे? बीटा हैट, फिर अपने निकालेंगे अल्फा हैट, ठीक है, और फिर अपने करेंगे y hat is alpha plus beta hat x, ठीक है। तो यहाँ से जब अपना लाइन आएगा वाई हैट, ये आएगा माइनस वन, सॉरी लाइन आएगा minus one point zero six six minus four point zero one three x. फिर अपने को बोला है 95% confidence interval for the predicted mean response. तो प्रेडिक्टेड मीन रेस्पॉन्स का मतलब क्या है? प्रेडिक्टेड मीन रेस्पॉन्स का मतलब क्या है? सबसे पहले तो वाई हैट का वैल्यू निकालिए। So minus one point zero six six minus four point zero one three into eleven, तो ये मेरा आएगा minus forty five point two zero seven. फिर हम लोग निकालेंगे सिग्मा हैट स्क्वायर। तो सिग्मा हैट स्क्वायर का फॉर्मूला मैं बार बार करा चुका हूं, बार बार नहीं कराऊंगा। लास्ट क्लास एकदम सेम टाइप का क्वेश्चन किए थे। So S Y Y minus S square X Y by S X X whole divide by N minus two. तो यहां से मेरा आएगा zero point one three eight seven zero four five, है ना। अच्छा, बीटा हैट का वैल्यू क्या होता है? S X Y by S X. Alpha hat is what? Y bar minus beta hat X bar. तो सारा डेटा हम लोग को दे दिया है। तो सिग्मा हैट स्क्वायर आ गया। फिर निकालेंगे वेरिएंस ऑफ वाई हैट, तो which is one by N plus X naught minus X bar का square whole divide by S X X, so whole into sigma hat का square. So this is zero point zero eight four nine zero three nine nine, ठीक है। और हम लोग को कितना डेटा दे दिया है? नौ दिया है ना, नौ डेटा दे दिया है। लोग गलत किया है क्या ना, नौ दिया कि दस दिया है? ओ हाँ, तो यहाँ पर क्या फॉलो करेगा? T eight comma zero point zero two five, ये हम लोग को निकालना पड़ेगा। तो ये वाला जो वैल्यू है अपना, ये आ रहा है टू पॉइंट थ्री जीरो सिक्स, ठीक है। तो अपने कैसे करते हैं बताओ, कैसे करते हैं? माइनस फोर्टी निकाला ना ऊपर, minus forty five point two zero seven plus minus, अब ये जो आया इसका root, so basically zero point zero eight four nine zero three nine nine का रूट इंटू two point three zero six. फिर हम लोग को बोलता है comment on the width of a 95% confidence interval for the predicted mean response if x was 3.5 as compared to the width of the interval. अच्छा, अब जैसे देखो अपना जो, अ, ये है ना, x बार कितना है पहले ये बताओ।
एक्स बार अपना कितना है? 4.5 है, तो 3.5 तुम्हारा नजदीक होगा, है ना। सो बेसिकली वेरिएंस कम होगा, विड्थ कम होगा। The width of the interval is only affected by variance of y hat. तो लोग चीज समझा ना, ये वाला जो टर्म है, so x naught minus x bar का जो स्क्वायर है ये गिर जाएगा, तो मेरा वेरिएंस ऑफ वाई हैट भी क्या होगा, गिर जाएगा। The term will now be smaller as the new x new is, is closer to x bar. तो एक अपने लिए थे 11 और एक अपने लिए है 3.5, और अपने माइनस किससे कर रहे हैं, 4.5 से, तो ये वाला जिसको लेके कर रहे हैं तो इससे क्या होगा, इससे क्या होगा बताओ, वेरिएंस ऑफ वाई हैट गिर जाएगा, और वेरिएंस ऑफ वाई हैट गिरेगा तो स्टैंडर्ड एरर भी गिरेगा, तो प्लस माइनस कम होगा ना, तो विड्थ छोटा हो जाएगा, इंटरवल will be narrower. ठीक है, कभी अगर ऐसा आएगा ना तो बैठा के देख लेना और फिर मिटा देना, मतलब करके देख लेना एक बार, तो तुम लोग को आइडिया लग जाएगा क्या आंसर करना है। लोपा क्वेश्चन था एकदम सेम जैसा आपने उसमें किए थे ना, वैसा ही टाइप का क्वेश्चन है। आइए, आ, इसमें आइए, आ, 5 में आइए। An insurance portfolio has a set of n policies for which the company has recorded the number of claims per month Yij for m months. It is assumed that the number of claims for each policy for each month are independent. So expectation of Yij is mu ij. These random variables are modeled using a simple generalized linear model. So ln mu ij is beta i. MLE निकालने बोल रहा है, फिर डिविएंस निकालने बोल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले एमएलई निकालने बोल रहा है, कैसे करेंगे बताओ? तो अपने को सबसे पहले क्या निकालना है, लाइक्लीहुड निकालना है। So likelihood of mu I J Y I J, so this is product I runs from 1 to n, product j runs from 1 to m, mu I J. देखो अपने को क्या बोला है, पॉइजन रैंडम वेरिएबल बोल दिया है, mu I J, to the power y I J e to the power minus mu I J whole divided by Y I J का फैक्टोरियल, ठीक है ना। ये वाला क्लियर है एकदम। अब इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, लॉग लाइक्लीहुड निकालेंगे। So this will be L N Ln of log likely log of likelihood mu ij yij. So this is equal to what? क्या होगा बताओ? Summation i runs from 1 to n, j runs from 1 to m, yij ln mu ij minus mu ij minus ln y i का फैक्टोरियल। मैंने जैसे y i j ln mu i j हो गया, फिर minus mu i j minus ये आ गया और डबल समेशन आ गया। अब इसमें अपने को देखो सम में कुछ दिया हुआ है, अपने को सम में क्या दिया हुआ है, डबल समेशन तो अपना आ गया। यहाँ पर क्या आ जाएगा, y i j beta i बोला है ना क्वेश्चन में, देखो क्या बोला है, L N mu I J is beta I minus e to the power beta I minus L N Y I J का फैक्टोरियल। ठीक है, अपने को ये दे दिया क्वेश्चन में। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू बीटा, क्योंकि बोल दिया है। सो अपने को निकालना है D L D beta I. So this is summation j runs from 1 to m. क्यों बोलो तो, क्यों? एक आई वाला समेशन तो हट जाएगा क्योंकि I runs from 1 to n है ना, तो इसमें एक ही बार ना बीटा आई आएगा। जैसे 1 टू एन एच ही समझ, तुम क्या कर रहे हैं beta I. So for example if you are differentiating with respect to beta 1, तो बीटा 2 3 लेके सब कुछ तो जीरो हो जाएगा, बचेगा क्या? खाली बीटा 1 बचेगा। ये चीज समझो। आई वैल्यू लेता मान लो 1 से एन, तो तुम डालेगा बीटा 1 बीटा 2 बीटा 3 ऐसे करके डालेगा, फिर सम करेगा, यही करेगा ना। तो एक ही ना ऐसा होगा जो बचेगा, जो आई वाला जो है, बाकी सब तो कांस्टेंट में जीरो हो जाएगा। जैसे मान लेते हैं बीटा 1, ये चीज समझ लेना, ये बहुत काम आता है स्टैट्स में। बीटा 1 के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहा है और सब में बीटा 2 बीटा 3 सब है, तो ये सारा पार्ट तो जीरो हो गया, खाली एक यही तो बच रहा है, ठीक है ना। तो summation j runs from 1 to m, so y I j minus m e to the power beta i, ठीक है। क्यों बोलो तो हाँ, m बाहर आके e to the power beta i वो हो रहा है, ठीक है। अब इसको इक्वल टू जीरो पुट कर दो तो क्या आ जाएगा? हाँ, e to the power beta i is summation j runs from 1 to m yij by m. So e to the power beta i is what? Yi bar. ठीक है ना, क्योंकि डिवाइड कर रहे हैं ना। तो yi bar is what? Summation j runs from 1 to m yij by m. ठीक है, सो दोनों तरफ लॉग लेंगे तो क्या आ जाएगा? So beta i is what? Ln yi bar. फिर हम लोग को बोलता है डेविएंस निकालने बोलता है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था। फिर हम लोग को डेविएंस निकालने बोलता है, तो डेविएंस निकालेंगे तो एल एस करेंगे ना, तो सैचुरेटेड का क्या निकलेगा? I runs from 1 to n, summation j runs from 1 to m, yij ln yij minus yij minus ln yij का फैक्टोरियल। और जो सी है जो करंट वाला है वो क्या हो जाएगा? बोलो। हाँ क्या होगा बताओ? एलसी क्या होगा बताओ? एलसी क्या होगा बताइए? Summation i runs from 1 to n, summation j runs from 1 to m, yij ln yi bar minus yi bar minus ln yij का फैक्टोरियल। किससे रिप्लेस करिए बताओ? देखो अपना करंट में क्या था? बीटा आई था, राइट? एंड बीटा आई अपना आ रहा है L N Y I बार, तो वही अपने रिप्लेस कर दिए, ठीक है।
अब अपने करेंगे d is what two into L S minus L C. So this is what two into double summation Y I J L N Y I J minus Y I J minus L N Y I J का factorial minus double summation Y I J L N Y I bar minus Y I bar minus L N Y I J का फैक्टोरियल। यही तो है ना? तब क्या बच रहा है? Two double summation Y I J common हो गया, गुड। वाई आई जे और फिर लॉग वाला जो पार्ट है डिवाइड में आ जाएगा, Y I J by Y I bar minus Y I J minus Y I bar, नहीं ठीक है, हाँ। So Y I bar is what? Summation Y I J by M, J runs from 1 to M, ठीक है ना, ठीक है। फिर हम लोग को बोल रहा है the company has data for each month over a 3 year period. For one policy the average number of claims per month was इतना। In the most recent month for this policy there were 7 claims. Determine the part of the total deviance that comes from this single observation. So Yij मेरे को कितना दे दिया है? So Yij is 7. Yi bar, देखो अपने को क्या बोल रहा है, for one policy the average number of claims per month. So basically Yi bar is what? 18.95. और फिर अपने को क्या निकालने बोल रहा है? Dij. So basically 2 7 ln 7 by 18.95 minus 7 minus 18.95, ठीक है। तो this is 9.957। खाली इससे निकालने बोल रहा है। बोलता है determine the part of the total deviance that comes from this single observation, माने खाली इससे कितना आ रहा है ये बताइए मेरे को, फ्रॉम this single observation बताने बोल रहे हैं, ठीक है ना। ओके, देख लो इसको, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये।
फोर देखिए, X and Y are discrete random variables with joint distribution दे दिया है। अपने को निकालने बोल रहा है expectation of y given x is equal to 1। ये कैसे निकालेंगे expectation of y given x is equal to 1? हम लोग क्या निकालना पड़ेगा, f of y given, right. So basically यहां पर क्या करेंगे, y का वैल्यू क्या क्या हो सकता है, minus one, zero, three, four point five. तो फटाफट से बताओ क्या लिखेंगे यहां पर, f of one comma बोलो minus one by f x one, यही तो लिखेंगे। फिर यहां पर क्या आएगा, f of one comma zero by f x one. फिर यहां पर लिखेंगे f of one comma three by f x one. फिर यहां पर आएगा f of one comma four point five by f x one. ये वाला मेरा हो गया। और फिर क्या करेंगे, y का एक्सपेक्टेशन है, so this into this, this into this, this into this and this into this का सम। फिर हम लोग को निकालने बोला है वेरिएंस। वेरिएंस किसका निकालने बोल रहा है, x given y is equal to 3। तो इसके लिए क्या करेंगे, हाँ, फिर दोबारा से x का क्या क्या है, देखो 0 है, 1 है और 3 है। तो क्या निकालना पड़ेगा पहले ये बताओ। पहले तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी सब निकालना पड़ेगा ना, तो क्या क्या निकालेंगे बताइए। F of zero comma three by F Y three, फिर f of one comma three by F Y three, फिर यहां पर f of three comma three by F Y three. फिर अपने सेम प्रोसेस करेंगे, जब ये वाला करेंगे तो क्या आ जाएगा, expectation of x given y is 3। फिर क्या करेंगे, इसका square into this plus 1 का square into this plus 3 का square into this. So expectation of x square given y is 3 minus expectation of x given y is equal to 3 का whole square. Calculate the probability function marginal निकालने बोल रहा है x और y का। तो अपने जब सम करेंगे, जब x वेरी कर रहा है तो क्या निकलेगा, जब x वेरी कर रहा है तो क्या निकलेगा, y का मार्जिनल, और जब y वेरी कर रहा है तो क्या निकलेगा, x का marginal. X and y are independent और नॉट, तो joint should be equal to what, product of marginal. ठीक है ना, ये वाला क्वेश्चन इजी था, ऐसा कोई दिक्कत नहीं था इसमें। मेन जहां पर अपने को वो करना रहता है ना कंडीशनल वाला, जो मैंने यहाँ पर किया है, खाली यही वाला पार्ट इसमें मेन है, बाकी तो मार्जिनल सब तो निकाल ही लेंगे। ठीक है, आओ एक बार क्वेश्चन नंबर 3 पे आओ।
अपने को दे दिया है, रिस्क दे दिया है, एक्स आई बार और एस आई, ईबीसीटी मॉडल वन है, ठीक है। तो ईबीसीटी मॉडल वन में अपने को क्या-क्या करना होता है, क्या-क्या डेटा निकालना होता है, प्रोसेस बताइए तो क्या-क्या निकालना होता है, टेबल लुक निकालिए। So expectation of S square theta क्या है बताओ, estimated by the average of the sample variances. So average of the sample variances कैसे आएगा, सैंपल वेरिएंस अपने को दे दिया है। So three nine five nine nine eight zero plus seven five four three six two six plus three one five one two eight six whole divide by three, ठीक है। फिर Sam x bar is what, तीनों का मीन, तो two one zero nine plus six one five two plus model one तो बहुत इजी है, डिवाइड बाय थ्री। सैंपल वेरिएंस निकालना है of the XI bars, sample वे माने ओवरऑल मीन से इंडिविजुअल मीन कितना दूरी पर है, ठीक है। तो अपने कैसे निकालेंगे ध्यान देना, इस ये तो निकालेंगे, इसके बाद में क्या निकालेंगे ध्यान देना, अपने करेंगे one by three minus one summation I runs from one to four, ठीक है, क्योंकि अपने को बोल दिया है, देखो ना यहाँ पर दे दिया है एक्स आई बार में दे दिया चार, एक्स आई बार देखो क्या दिया है one by four summation X I J and S I square दिया वन बाई थ्री, ठीक है। So it will be one by three minus one summation of X I bar minus X bar का होल स्क्वायर, ठीक है। सो कैसे करेंगे, जीरो पॉइंट फाइव इंटू, एक मैं करके दिखाता हूं, two one zero nine minus three seven five nine का स्क्वायर, फिर plus dot dot plus, last वाला क्या आएगा बताइए, three zero one minus three seven five nine का स्क्वायर, ठीक है ना। अब अपने को निकालना है variance of M theta. So variance of M theta is what, one by two summation of X I minus X bar का square minus one by four expectation of S S square theta, है ना। और फिर अपने क्या निकालेंगे इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा, z which is n by n plus expectation of S S square theta by variance of m theta. फिर अपने को बोल रहे हैं number of years of data, z is an increasing function of n। क्यों? क्योंकि n जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे मैं सैंपल पे रिलायंस बढ़ाऊंगा। The variance of the claim amounts, z is a decreasing function of S S square theta. If expectation of S S square theta increases, basically denominator का न्यूमरेटर बढ़ रहा है, राइट? सो डिनोमिनेटर बढ़ेगा मतलब पूरा गिरेगा। लॉजिक क्या है? Variance of the claim amounts from one or more of the risks were to increase. इसका मतलब क्या, मैं इंडिविजुअल डेटा पे कम रिलाई करूंगा, ठीक है। ऐसा नहीं है यार, डुएबल है ये सब। आओ क्वेश्चन नंबर टू पे आओ, एसी बंद कर दो। क्वेश्चन नंबर टू पे आइए। Let x1, x2 dot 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 xn be a random sample consisting of independent random variables with mean mu and variance sigma square. So अपने को x bar दे दिया है, summation of xi by n। अपने को expectation of x bar निकालने बोल रही है, ये अपने कर लेंगे। ये क्या आता है? Expectation of x bar क्या आएगा? X का जो expectation है वही आएगा। One by n summation of n n cut जाएगा तो म्यू ही आएगा इसका आंसर। वेरिएंस में क्या आएगा एक्स बार का? Sigma square by n. Excellent, ये सब बहुत बार कराया हुआ है। Comment on the variance of the variable X bar as compare to variance. हाँ, इंडिविजुअल का वेरिएंस ज्यादा होगा और एक्स बार का जो वेरिएंस होगा वो कम होगा, ठीक है। An actuary is interested in exploring the difference in size of claim losses from two insurance portfolios and can take samples of claims from these portfolios. Explain how the answer to part 2 can affect the precision of the actuary's comparison. Individual values are less precise than the average of a sample. Larger sample leads to smaller variance. क्योंकि क्या बोलता है? बोलता है exploring the difference in the size of claim losses from two insurance portfolios. मतलब वो क्या देखना चाहता है कि दो पोर्टफोलियोज में कितना फर्क है, ठीक है ना। So individual values are less precise than the average and large sample leads to smaller variance.
पहला वाला पार्ट देखो क्या बोलता है। A survey showed 40% of investors invest in at least two companies in order to diversify their risk. Calculate approximate probability that more than 100 investors have invested in at least two companies. हाँ, सो बेसिकली सबसे पहले क्या होगा इसमें एक्सपेक्टेशन ऑफ वेरिएंस निकलेगा। बाइनोमियल है ना ये, इसको उससे करना पड़ेगा। सो बेसिकली 300 इंटू 40%, फिर 300 इंटू 40% इंटू 60%, तो आ गया। अपने को निकालने बोल रहा है more than 100, so x is greater than 100, so probability x is greater than 100.5, क्योंकि 100 का पूरा रेंज को नहीं लेना है। So probability z is greater than 100.5 minus 120 by root under 72, ठीक है ना। हाँ हाँ, तो हो सकता है नहीं दिया होगा। बाय रूट अंडर 72 आ रहा है क्या? हाँ ठीक है, आज के लिए इतना ही करते हैं, ठीक है, कल कर लेंगे, कल हम लोग करेंगे 20 का।
सर
हाँ बोलो।
अ, सर देख जनरल डाउट था कि जो मॉक फॉर्म पे पड़े हुए हैं वो करना शुरू करें या कि आप कल अपडेटेड वाली करना?
हम्म। नहीं, जो रिसेंट एक पेपर भी का मॉक दिया, अगर वो दे दिए हो तो पास्ट मॉक भी ट्राई कर सकते हो, बट मैं आ, कल तक में दे दूंगा, मतलब कल तक आपको मॉक मिल जाएगा, ठीक है, तो वो भी दे देना, मतलब ऐसा कोई दिक्कत नहीं है।
यस सर। मतलब कल वाले ही देना जो पुरा, पुराने वाले दो हजार इक्कीस में।
हाँ हाँ, कल वाला पुराना वाला रहने दो, हाँ पुराना वाला प्रैक्टिस के लिए, प्रैक्टिस के लिए मॉक की तरह मत देना, नए वाला मॉक मैं कल दे दूंगा।
अच्छा। ठीक ठीक है सर।
हाँ हाँ मुस्कान बोलो।
सर ईबीसीटी मॉडल टू है उसके जैसे काफी बड़े बड़े फॉर्मूलाज हैं तो आईआई में वर्ड पे सारा फॉर्मूला जैसे पूरा लिखने की जरूरत है या फिर नंबर्स जैसे हम बता सकते हैं कि कैसे?
नंबर्स कर सकते हो, नंबर्स कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड अगर देगा ना तो बहुत इजीली पूरा दे देगा, मतलब पेपर में तो उतना टेंशन वाली बात नहीं है। एमसीक्यू के फॉर्म में दे सकता है क्योंकि 40% एमसीक्यू हो गया है, ठीक है। Thank you.